प्यारे दर्श को जिन्दगी हर हाल देविच खूबसूरत है बस अपने आप ते थोड़ा विश्वास रखें प्यारे दर्श को जिन्दगी दुख वी है जिन्दगी सुख वी है जिन्दगी तुप वी है जिन्दगी चा वी है जिन्दगी बुलियां दा हसा ते अक्यां दा पानी वी है ते जिन्दगी दी एही कहानी है ते जीने जिन्दगी दी इस कहानी नू समझ लेया ओई जिन्द पर इस चुनौती दे बावजूद भी इनाने बहुत हिम्मत दे होसले देनाल जिंदगी दी इस मुश्किल दा सामना गिता थे इस मुश्किल नो अपना हथियार बनाया जिंदगी दे विच काम्याब रहे अगे वदे ते बहुत सारे विद्यार्थिया ले उधारन भी बने अंग्रेशी दे अदियापक नै अज इनादे जिंदगी दे संगर्श दी कहानी इना तो सुनांगे बहुत कुछ इनातो सिखांगे बहुत बहुत इनादा स्वागत कर दें बहुत बहुत स्वागत वेलकम जी आयानों जिन्नात प्रभावशाली तौड़ा नाम है उन्ही प्रभावशाली तौड़ी शक्सियत है और तुसी इन्हें मजबूत हूं अपने आप दे वेच कि तौड़ा जड़ा जीवन दा सफर हो साड़े सारे आवास्ते इंस्पीरेश सब तो पहला अगास कर दिया है एस सवाल दे नाल क्योंकि साड़ी जिंदगी दा एक बहुत ही कीमती खूब सूरत समा होंदा है ना मेंगा जी बच्पन दा के हो जासी तो अड़ा बच्पन सर मेरा बच्पन बहुत ही चेरफुल रहा है क्योंकि मैंनू परालिटिक अटेक काया 10 दे विच जो मैं 14 यह दी सी उस तो पहला मैं बिलकुल स्वाथ सी हैल्दी सी और हैल्दी चाइल्दे रूप दे विच मैं सारे अपने प्रोग्रेम जेडेवी सटे ऐनुल फंक्शन दे विच हुंदे सी स्पोर्ट सुन्दे सी सब दे विच पार्टिसिपेट कर दी स ते आम बच्चे आंधी तरह मेरा जो लाइफ है चाइल्ड़ोड पीडियड है बहुत ही अच्छा रहा बहुत ही आनन्दा आएक रहा ते एक विद्यार्थी दे तौर ते जे पुझा जी गल करिये ते किस रदे तुसी विद्यार्थी थी मैं मैं शुरू तो ही बहुत ही विद्यार्थी सी हमेशा फर्स आंधी सी अपनी क्लास दे विच और 10 दे विच जदो मैनू प्रॉब्लम आई उस तो थोड़ी देर पहला आनूल फंक्शन दे विच मैनू बेस्ट गर्ल अफ दे स्कूल दे वजो नवाजया गया सी ते बस इस तरह मेरा अच्छा रहा है मत इस बारे दसो ना हलातन दे बारे सानू थोड़ा विस्थार भी दसो जी एक्चली सर मेरे फाइनल एक्जैम बोर्ड दे 10 बोर्ड दे 16th March 1991 नू स्टार्ट होने सी और 13th of March नू रात नू मैनू परलेटिक अटेक आगया और रात नू ही सानू प्रॉब्लम दे बारे पता ल इस हो गया सी इवन असी टच करे ते भी ऐसास ही हो रहा सी बिल्कुल संसेशन खतम हो गया सी और मूवमेंट बिल्कुल चली गया सी और ओदे नाल फिर नेक्स दे ही स्वेरे 14 तरीक नू मैननू CMC दे विच अड्मिट करा जिता गया और उस साल फिर मेरे इग्जैम नहीं ह होए और मैं फिर उस टाइम वसे ही मेरा ट्रीटमेंट स्टार्ट हो गया सी मेरा अटैग दे होन करके ते बस ओ फिर 14 दिन तक कंटीनू रहा जी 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 साब पुझा जी तुसी दसे आ कि जदो ए सब कुछ तोड़नल वाप्र रहा उस विले तुसी दसमी दे विच सी जदो कोई बच्चा हूनदा है ते ओ समा हूनदा है जदो उन्हों जिंदिगी समझ आ चुके हून दी हाना उस तो पहला तुसी चल दे फिर दे सी के नॉर्मल तड़ी जिंदगी सी जी अचानक जिंदिगी दा इस तरह बदल जाना की हाला आट सी हो मैम जदो मैनों प्रॉब्लम माई सब तो पहला था उस टाइम कोई आइडिया ही नहीं सी कि एदा दी प्रॉब्लम भी हुं दी है लाइफ देविच क्यूंकि मैं अपनी लाइफ देविच उस टाइम तक कदी वी किसे हैंडिकाप बच्चे नू नहीं देख्या सी डिसबिल्टी बारे कोई आइडिया नही और मैं सोचनला पही के फिर्स टाइम चले गे मैं एक्जाम नहीं दे पाई जो मेरे वास्ते बहुत इंपॉर्टन सी और फिर में मूव्मेंट नहीं थी और मैं बैठ भी नहीं सक दी सी उस टाइम मैननू मतलब लम्मी पेंदी सी और मेरे मदर ही मैननू साइड चेंज करां के एक इस तरह मैं एक्सेप्ट करां के मेरी लाइफ इकदम चेंज हो गई है लेकिन असली रिलाइजेशन कुछ देर बाद होया जदो बिल्कुल ही औवियसली बैड रिडन हो गई जे इस करके हौली हौली मिननू समझ आई के हुन मैं शायद काफी लंबे समय तक नहीं चा की थड़ी मनो स्थिती सी की उस विले तौन पता सी की जिंदगी हुदी रफ्तार हुन इदादी हो जाएगी की मैं हुन अपने पैराते चल नहीं सकांगी इस संगर्ष बारे इस चनौती बारे की तुसी उस विले सोच रहे सी ने उस टाइम मैंनू कोई आइडिया ने सी उ हो सकते है की थोड़े जी देर तक ठीक हो जाएगी दो दिना तक मैं ठीक हो जावांगी लेकिन हॉली हॉली जदो क्योंकि ग्रूप ऑफ डॉक्टर्स आंदे सी वो डिसकेशन कर दे सी मेरे सामने फिरुना दी गाल बात तो मैंनू ऐसास होन लग पया के ज्यादा प्राब् स्थिती नू बड़ा मजबूत रख्या मांसिक तोर ते तुसी ही पुड़े मजबूत सी इस सुबावदे वेच आना और खास तोर ते उस कमजोर वक्त नू अपनी ताकत बनाना मजबूत बनाना एक हमें संबब हुया सर सब तो पहला था जदो मैंनू प्राब्लम आई हो तो मेरे पेरेंट्स मेरे मधर और फादर दोनों बहुत ही ज्यादा डिसहारटन्ड हें उनानों ।थी ज्यादा छी का क्यूँनकी शाय कान्वेज नियुक। देख नतों के मैंनुं ज्यादा फील हो रहा था के ओ लगा ता रोंदे रंदे सी मेरे मदर भी फादर भी और उस टाइम एहसास होया कि यह लंबा चलेगा लेकिन आफ्टर फ्यू मन्स तक्रीबन ऑक्तूबर दे विच मैं दुबारा जॉइन किता स्कूल क्योंकि पहला सी टीटमेंट ही मेरा चालदा रहा ते और जदो मैं पर जॉइन किता क्योंकि मैं एक अच्छी स्टूडेंट रही है अपने स्टार्टिंग लाइफ दे विच ते इस करके फिर मैं जदो पड़ाई दे विच अपने आपनों इंडल्ज कर लिया फिर ओ इक स्ट्रेंथ शायद इन बॉन है मेरे विच पेरेंट्स वालों भी दि मेरे पेरेंट्स दिया दुआवा और उन्हादे सपोर्ट ने जो इमोशनल सपोर्ट मैंनू मिलया ओदे नाल इक इंटर्नल जो ताकत है वो मैंनू मैसूस होई और ओदे नाल मैं अपनी पड़ाई भी कंटीन्यू कर पाई और इस मुकाम ते पाँच पाई की की परेशानिया तवनों उसवेले आईया जदो एस चुनाती तो बाद एकदम तड़ी जिन्दगी बदल गई केड़ी केड़ी परेशानिया आईया की इद्दा दे कुई परेशानिया आई की उसवेले तड़ा मन तुट गया हुए परिशानिया था बहुत तरह निया परिशानिया है जिदा तुसी जो डेली रूटीन दे कम है उना दे विच्वी क्यों कि मैं तोटली डिपेंडेंट हैं इवन एड प्रेजेंट भी थर्टी यर्ज हो चुक्किया इस इंसीडेंट नू और हुन तक मैं खडी भी नहीं हो सकत हैं मैं मूव्मन नहीं काड सकति अपनी लेग्स दी मैं मेरे मदर ही मेरा सारा काम कर दे हैं फादर इनिशाल स्टेज दे विच ओ मैंनू चुक्के लएक जान दे सगे जदो भी किते लेके जाना हून भी इवन कड़ी shift करना हुए तह मैंनू चुक्के ही किता जान दा हैं व कोदना दी लाइफ देखी है जिस दे विछ मैं 14 साल बिल्कुल ठीक सी, सारियां एक्टिविटीज की तियां, दूसरी लाइफ मेरी ओल्टुगेदर चेंज हो गई, जदो मैं बिल्कुल डिपेंडेंट हो गई, मैं हों दूसरे बच्चेयां नो देख सक दी सी के ओ दौड र बहुत ही डिसहाटनिंग सी मेरे वास्ते, फिर अनुल फंक्शन दे विछ हर फंक्शन दे विछ मैं 3-4 आइटम्स दे विछ मेरी पार्टीसपेशन हुं दी सी, वेदर सिंगिंग, डांसिंग, कवाली, गिदा, सारे मैं प्ले, इवन सब कुछ किता हुए है, ता ओ बैक ते आगी मैं, हून मैं कुछ नहीं कर पारी सी ता, ओ मेरे लिए मुमेंट वाकई बहुत निराशा वाला रिया है, लेकिन पर मातना दी, जिदा मैं तो नहीं पहले हैं किया, कि ब्लेसिंग्स है, मेरे माबाब दियां ब्लेसिंग्स है, जिदा मैं अपने करेज नूँ पाई और फिर अगे बाद पाई, इस तरह दा भी महसूस होंदा होएगा कि बार बार इस जिंदगी मेरा इम्तिहान लगातार लई जा रही है, और तुसी उस इम्तिहान दे वेचे सफल भी होई, फरस्ट आए पहला प्राइस उसी हासिल कीता है, जिदगी दे इम्तिहान द बार किते जा रहे हैं, ता हर इंसान जेड़ा भी मिलदा सी, ओ बिचारी किनी सोनी है, ओ बिमार हो गई, यहूने तुर नी सक दी, सिंप्थी, बसलब सारे हां को लों सिंप्थी, और ओ शायद देखे कई वले मैनों इरिटेशन बाथ हुंदी सी, क्योंकि मेरे वास्ते एक आंपेटिशन देः विच ही एक कार दिया जिक मैं जो बाखी नॉमल टीचर्स कर देढा है, मैं उस लेवल तक यह उस तो वद कं कर दिया, इस कर के मैं कदी अपनी आपनो एन ही फिल कर दिया, के मैं डिसेबल दा, यह मैं क्योंकि ब्लैकबोर्ट वर्क सारा का मैं खूद क कर दिया अपना इस कर के मैं उस जो सिचुएशन सुन दियां सी मेरे प्रती कोई सिंपथी हुन वी कदी शो कर दा है ता मैंनू ओ फील अच्छा नहीं लाग दा मैं सोच दिया के मैंनू तुसी मेरी अबिलिटी दे अकॉर्डिंग तुसी मैंनू ट्रीट करो एडिस जो सिंपार होना दे ने रिष्टेदार कार आंदेने लिए षदेदारां आंदेने डे लेने ने की प्रती क्रिया सी होना दि're यॉना दि प्रती क्रिया जिद्धा कार्य में धिया विसी सि के मैं हुप्छ्रूंज शोदिन्फिक्श का धियूuben ए उन्ह ने जो फीलिंग सी गयां, वाके ही मेरे दिल तक पहुंच रियां सी, इसका के ओदेना सूधिंग सी मेरे वास्ते. जी, पूझा जी साठी जिंदीगी दे बेद्सजे साठание माबब तो बाद जिडें साठी योगदान, तूसी फिरे गांचे हो, तूसी भी अदियापक हूं, तूसी वी ओड़ी जिंदीगी दे वेच्चे तूसी जी जिन आप पूच्छा मूंच ऋया, तूसी पूच्छा चाहे मैं उ स्कूल दी गाल करां, जदो मैं डिसेबल्ड हो गई, उदो फर्स टाइम हो थे गई, क्योंकि 10th मेरा लास्ट येर सी हो थे, उस तो बाद मैं कॉलेज देविच स्टडी किती है पांथ साल, फिर बीयड भी हो थे किती है, और पोस्ट गैजेशन मैं किती है, बुक्स दिन दे सी, जदो भी मैंनो ज़रूरत पर ही, उनना ने मैंनो हमेशा हल्प किती है, जे, ते सहेलियां दी जे गल करी है, सहेलियां तो भी असी बहुत कुछ सिख दे है, साथ सबनू प्यारा हों दे, तो आड़ा साथ किस तरह दा रहा, सहेलियां ने किस तरह सुन दिया है, कि हर कोई उस हिसाब दे नाल थोड़े नाल नहीं ट्रीट कर पांदा है, लेकिन मेरी यां फेर भी बहुत अच्छियां सहेलियां रहियां है, बहुत कोपरेटिव रहियां है, उनना विचो कुछ सहेलियां है, जिना दे नाम जे मैं थानु दसा, उनना विच जस्विंदर कॉरिक मेरी फ्रेंड रही है जो प्लस वन तो लेके बीयर तक अच्छा तोडे नाल रही है विल्कुल छे साल मेरे नाल मेरी ट्राइसिकल नूँ पुश करंदे विच मेरी हल्प दी जरूरत हुए वाशून जाना हुए हर तरह दी हल्प उसने मनों किती है उस तो बाद कार्दे विच साड़े कार्दे को लड़की सी उज्वल जैन ओ लड़की ने मेरा बहुत साथ देता है उन्हों मेरेड है लेकिन हुन वी जदो आंदे है ता असी हमेशा मिल देया ते और जे मैं गाल कर आँ अपनी टीचिंग करियर दी उस दे विच भ दे एक दूसरे ना सुख दुख सांजे करी दे जी बिल्कुल चंगी संगत दा नतीजा हुना है उस चंगा ही हुना सगर आतमा की हुना है तुसी अध्यापका हूं हून असी गल करांगे कि तुसी विद्यार्थिया नू अपने स्कूल दे बेच्चिया नू कि इसे टंग पड़ाओने ओं इस बारे तो जरूर जानांगे प्रोग्रम सादा गल्लाते गीत है और असी होन एक गीत देखना अपने दर्शकान देखाना जे तुख दो अधिया जी गीत क्यान देखाना जानते अपने स्कूल आपने स्कूल देखाना जानते बेच्चिया सिर नाल यार्यान वनना जानते उंग रूप जाब दे तोनी उच्च कार केजियो ना जानिदे वो कप रूप जाब दे जदों कदे अनिखादी गल्ल तूरुदी शक्त देजु नाडियां वैरियादी हित्की उत्ते धीवे वालि केमो नाउंदे देजिवाडियां जदों कदे अनिखादी गल्ल तूरुदी शक्त देजु नाडियां वैरियादी हित्की उत्ते धीवे वालि केमो नाउंदे देजिवाडियां जान मनुं सब कुस खूना जान दे उन्दु रूप जाब दे जोली उत्ते गल्ल तूरुदी शक्त दे पंगड़े दे मोरी अल्ल वेले खेडादी सची जिन्द जाने सिद्वांगो सारे इस फित एनादी करते बियाने पंगड़े दे मोरी अल्ल वेले खेडादी सची जिन्द जाने सिद्वांगो सारे इस फित एनादी करते बियाने तुसे वेक्रियो जी प्रोग्रेम गल्ना ते गीत ते गल्ना ते गीत देविच पूजा शर्मा जी आज सारे नाल ने ते ना दे जिंदगी दे संगर्ष ती कहानी इना तो सुन रहे हैं बिल्कुल पूजा जी ब्रेक तो पहला शी तर तो स्वाल पुछिया शीगा कि तुसी एज अद्यापक एज टीचर अपने विद्यार्थिया नू के में पढ़ाने हो और खास तो और ते जिंदगी दे मतिहान देविच के में सफल होना है इस बारे तो अदे उननू की जी अद्यापक पर शुल देविच थी मुसापूर स्कूल देविच थी हून मैं नवाशा एक खास स्कूल देविच जी और बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरी लाइफ देविच आया है और मैं जित्थो तक पढ़ा अंदीगाल है ब्लैक बोर्ड दा यूज मैं खुद कर द देविच आया है फिर मैं ओनलाइन लेक्चर्स तयार किते है और इस सारियां चीजा मैं करके यूट्यूब चैनल क्रेट किता अब इसले यूट्यूब चैनल देविच आराउंड 45-50 वीडियो मैं खुद PPT बना के वीडियो प्रिपेर करके बच्चा नों प्रोवाइड कर दी रही हां अच्छा हां जी WhatsApp groups दे माध्यमनाल जूम मीटिंग्स लें दे रहे हां मतलब इस सारियां चीजां आसी बच्चा तक प्रोवाइड कर दे रहे हैं और बच्चा नों कमी नहीं हों दिती है पड़ाई दे मामले दे विच सारे पिछले time period दे विच पहला वी जो ज इस्ट, moral education दे मेरा lecture जरूर हुंदा है जिस तरह तुसी दसे है के guidelines की हुंदिया है मेरा first priority मेरी ए हुंदी है की मेरे students जड़े है अच्छे human beings बनन क्योंकि पड़ाई असी degrees ता जिन्या मर्जी तुसी हासिल कर सकते हो लेकिन जे तुसी अच्छे इंसान हो थोड़ी पहचान जो शिक्षा दी पहचान है educated होन दी पहचान है वो थोड़े अच्छे good manners है बिल्कुल और नयतिक कद्रा कीमता है जे being a teacher में अपने students दे विच नयतिक कद्रा कीमता पैदा कर सका और उन्हानों एक अच्छे दे नागरिक बना सका उसनू ही में अपने अदे आपननू सफल म मादे वेच चाने ते मानदे वेचे चलन लाग जाना है कि मैं उन बऩदे हो के डॉक्टर बनना है मैं इंजिनियर बनना है मैं बड़े हो के एक कम करने कि तुस्तरह तुसे कि मैं अध्यापक बनना नहीं जिस तरह तुसी क्या कि मैं एक अच्छी bright student रही है इस करके मेरे सपने भी यही सी कि मैं बड़ी होके डॉक्टर बनना है अच्छा और थो नो हैरानी होएगी कि जदो इंसीडेंट होया परलेटिक अटैक होया उसे दिन मेरे फादर साब किसे नाल गाल कारे सी कि मैं अपनी बेटी नू हुन टैंथ दे एक्जैम तो बाद इनू चंडीगर कि से अच्छे कॉलेज दे विच एडमीशन दौनी है ताकि अगों मेडिकल दी पढ़ाई कार सके लेकिन उस सामें मेरे किसमत दी गाल है कि मिननू रात नू एप्राबलम आ गई और मैं बार नहीं जाके पढ़ सक्दी सी इस करके मैं अगों फिर आर्ट्स दे विची पढ़न अनन दे बारे सोचा लेकिन मेरा सपना जरूर एही सी के मैं डॉक्टर बना बिल्कुल में गा जी उनने दास्ता के वना डॉक्टर बना तुसी वड़्यक की बना अपनी का जरूर करांगी पहले इना तौस वाल कर जी हास्य में जाकता नाना चाधा रहेंदा जिंदगी दे बहुत गल कर दें। एक क्वालिटी टीचिंग तो की पहां है और की हूंदी है क्वालिटी टीचिंग और तुसी किस तणा अपने टीचिंग दे वेचे रचनात्मकता लेके होने। क्वालिटी टीचिंग तो मेरा जो मेरी डेफिनेशन है क्वालिटी टीचिंग दी ओ ए है कि असी बच्चे नू उस तरीके नल पड़ाईए कि जो बच्चे है उना नू बिना ज्यादा मेनत किते ओ concept हर जो वी असी उना नू समझाना चांदे हां ओ उना दे जहन विच बैठ जाए क्रैमिंग नी क्वालिटी टीचिंग है क्वालिटी टीचिंग दा मतलब है different types of activities परफॉर्म कर निया जास्रूम दे विच उस दे विच एक्टिविटीज दी जे मैं गाल कर रहा ता मैं पिछले टाइम दे विच बहुत सारी activities परफॉर्म कर दिया जिद्दा क्योंकि जिदा handwriting वास्ते वी करवानिया, handwriting competitions मैं करवानिया, classroom दे विच debate competition करवानिया, poetry recitation competition हुंदा है, speaking activities different हुंदा है, ते ओदे नाल एक ता बच्चे दा confidence level boost up हुंदा है, दूसरा बच्चे नू एक language ते पकर जो vocabulary दे लही अच्छिया activities है, मैं different type of activities खुद create कितिया हुई है, crossword, puzzles ह हो गी गया हुदे विच हुँ, ते recently साढ़े government ने root word of the day, एक project start किता सी, उस दे विच भी मैं बहुत सारा मेरा personal contribution काफी रहा है, ते उस दे नाल नाल मैं stage दे विच, assembly दे विच हर रोज उनानू describe कर दी हुंदा हुदा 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 हु चब्दा हुदा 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 हु तो हर एक जो भी लेंगवेज है, उस दा बेस ग्रैमर हुंदा है, जे था नो ग्रैमर दी समझ है, तो तुसी कुछ भी उस दे सैंटेंस क्रिएशन क्या है, तुसी खुद सेंटेंस फॉरमेशन कार सकते हो, तुसी ओदे ते अपने विचारां दी अभी विक्ति अच्छी तर आउनलों क्यारा दे सारे कांसेट्स बिलकूल डिटेएल दे विच मैं समझा सकां, ते इसकर के ग्रैमर दीएंबुक्स दे रूब विच मैं स्टार्टिंग दे विच शुरुवात किती है, ते जिस आर्टिकल्स दी तसी गाल कर दे हो, ता आर्टिकल्स मैं स्पेशली डिसेबल परसंस वास्ते मैं इस तो किती सी के मैं विकलांग व्यक्तियां दी जो प्रॉब्लम्स है ते उना दे solutions है उना दे हुटते मेरे पहला आठ दास आर्टिकल में इस दे हुटते लिखे सी उस तो बाद फिर कुछ आर्टिकल्स इंटरनेशनल जो देस इस इस तरह आठ दा दा दे बहुत देश्पक्ती है मेरे अंदर ता मैंनो देश्पक्त बहुत पसंद है इस करके मैं कुछ मैं चांदी सी कि मेरे बच्चे जो मेरे इस दिन आली जोड़िया मेरा स्वाल सी कि में तुसी दा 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 आए इस तो इंस्पायर होन ते उन्हा दे विच भी ए फिलिंग आए कि आपने देश्पक्त देले कुछ कर गुजरन दा जो ज़जबा है वो उन्हा दे विच पैदा हुए जे इस करके वराइट इस दिन आली जोड़िया मेरा स्वाल सी कि में तुसी दा से कि विकलांग व्यक्तियां दे सशक्ती करन ले तुसी बहुत काम कर दियूं और खास तो ओरते जैसे उन गल करिये विमन इंपावर्मेंट दी एजुकेशन किनी जरूरी है आज दिया महिलावा वास्ते और खास जी सर एजुकेशन तब बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि जे मैं अपने आपनू जदो देख दी हां कि जे मैं टेंथ देविच जदो मेनू प्राबलम आई उस तो बाद मैं पढ़ाई ना कर दी मैं एजुकेशन हासल ना कर दी ता शायद मैं थाट दे सामने नहीं आपनी एक वकरी पच्छान असी बना सक दे हां अपने आपनो इंडिपेंडेंट बना सक दे हां तुसी जे एक डिसेबल परसन एक अच्छी एजुकेशन हासल कार सकता है कोई उसनो जूब मिल जांती है ओ फानाइशली किसे ते डिपेंडेंट नहीं होएगा अपनी लाइ प्लस मैंनो लागदा है कि फिर अपने परिवार ते समाज ते अपने आपनो बोज नहीं समझेगा इस करके एजुकेशन देनाल एक ओदा जो दाएरा है ओवी वादा है ओदा जो दिमाग दे रूप दे विच आसी कह सक दे हां कि उस दा ब्रॉडन हुंदा है और उस तो ब कि मेंस्ट्रीम दे विच खुद नू इक ऐस्टैबलिश करना क्योंकि एक डिसेबल परसंदी लाइफ जो है बहुत ही स्ट्रॉगल नाल पर हुंदी है और नॉर्मल हुमन बींग शायद उत्थे कनेक्ट इमोशनली नहीं कर पांदे उनना फील नहीं कर पांदे जिनना सफ शोकेस कर सकते हो दुनिया दे सामने के मैंनू आवल यहां प्राब्लम्स है और शायद हो दे सल्यूशन्स भी तुसी फाइंड आउट कर सकते हो तब मैंनू लगदा है के यह बहुत ही अच्छा जरीया है एजुकेशन इस करके डिसेबल वास्तेता बहुत ही जरूरी है जे स्टूडेंट्स विद्यार्थी वी तड़ तो बहुत कुछ सिख दे होंगे ते आसी देख दे हैं कि आजकल दे जेड़े बच्चे ने ओच थोड़ी थोड़ी चोटी चोटी गल तो हिम्मत हार जान देने है ना तो उसी उन्हाना कित्दा मोटिवेट कर देऊं फिर हां ज और जिनना मेरी पॉसिबिलिटी ए हुंदी है कि मैं जिननी हो सके उन्हान दी हल्प कर सका ते मैं उन्हानों मोटिवेट करन दा एह हुंदा है कि सेल्फ कॉन्फिदेंस जो है ओ जे थोड़े विच है एक सेल्फ रिस्पेक्ट आनी बहुत जरूरी है ए दो चीजां जे तब तुसी शायद कुछ निकार सकते जाए क्योंकि पहला एकसेप्टेंस होनी चाहिए है तुसी एकसेप्ट का लिया के आप प्राब्लम आई फिर एकसेप्ट का के अपना जो कूल माइंड तुसी रहके फिर तुसी ओदे सल्यूशन फाइंड आउट कार सकते हो क्योंकि जे तुसी ओस नर्वस हो जान दे हो किसे भी प्राब्लम दे विच या तुसी अपना हांसला गवा बैठ दे हो फिर तुसी निराशा दे विचले जाओगे डिसपॉंटेड हो जाओगे फिर तुदे अगे ओ होर भी ज्यादा वदी रहन दी है निराशा इस करके ए मैं बच असलूश्योस है टुसी तुसी अपने आपनू एक हो जाना हे मैं और खेहितताओ कानoncé। अपना ता था नो discipline दे विच रहन लेगा खुद नो ही motivate करना पहेगा क्योंकि enforced discipline जडी हुंदी है ओ थाड़े कदी काम नी आंदी है जडी self discipline है एह ही था नो motivate करेगी क्योंकि जै तुसी खुद नो discipline करोंगे फेर ही तुसी successful हो चीक है क्योंकि being a teacher असी बच्चे नो कहने आंके एनने वजे school आना है जे खुद असी उसनू act करांगे फेर बच्चे उसनू सनू copy करनगे इस करके मैं खुद discipline दे विच रहांगी तो automatically जो मेरे नाल मेरे को जे हजार बच्चा पार रहा है मैंनू देखके खुद discipline फॉल रोल मॉडल दा चंगा होना चरू है बिल्कुल बिल्कुल इस जिंदगी जे थाड़ी जिंदगी दी गल करिये कि तुसी आप ही बहुत वड़ा हुदा रहा नो discipline दा है ना ते जदो विद्यार थी जीवन दे विच तुसी सी इस चुनाओती तो बाद ओस वेले तुसी इस discipline नो की में बनाया क्योंकि बहुत मुश्किल समासी हो मैं मेरे मधर फादर इना दा रोल बोहत जयादा रहा मेरी लाइफ देविच क्योंकि मैं जिस तरह पहला है थाफ मेरी मधर दे है जिए हजे तक थी साल हो गया है मेरा सारा काम ओ कर दे है और मेरी लाइफ नो सवारन देविच सब तो बड़ा रोल उना Nahe मेरे फादर साब मैं जिस तरह पहला दसे है कि मैं लुद्याना दे विछ जाके स्टड़ी किती रेगुलर जे असी नौ वजे क्लास हुंदी सी मैं कदी क्लास दे विछ लेट नी हुई और जे तुसी मेरे टीचर नू पुछो ता ओना ने उस टाइम उना दी वर्डिंग सी के जो लोकल स्टुडेंट्स है ओ चाहे मी जाए नेरी जाए कुछ भी होए फाग भी पैंदी सी विंटर सीजन दे विछ भी मैं सादे छे वजे तूर पना है थूं नवाशाय तूं 50 किलो मेटर्स है लेकिन मैं बिल्कुल टाइम तो अद्दा कंटा पहला ही पहुंच दे सी ह और लेका, टाइम फिल्कुल टाव थूदा अपना मोटिफ क्लियर होना चाहिदा है थूं अपना डेस्टीनेशन दा पता होना चाहिदा है कि मैं इस डेस्टीनेशन दे पांचना है तो उस दे अकॉरडिंग तुसी अपनी लाइफ नो भी डिसिप्लिन कर लोगे तो अन्न जो गोल है ओभी अचीव कर पाओगे तो आडे जीवन तो देज़दों सी पढ़ दिया था बार बार एचीज सामने आंदी है कि सानु जिन्दगी दिया जो भी है परिशानिया मुश्कला चुनाथिया उन्दों डर्ना नहीं चाहिए दा मेरा इशारा है कि सानु लाइफ दे कि मैं एक गोल जिदा मैं तो न क्या है कि मैं गोल साट किता कि मेरे 90 परसंट मार्स आने चाहिए है तो ओ मेरी अपने तो एक्सपेक्टेशन है जदो मेरी एक गोल साट होएगा तो ओविसली मैं डबल ट्रिपल मेनत करांगी और उस लेवल ते मेनत करांगे जे मैं 90 ना कुझ धी एक्सपेक्टेशन सनू पूरा कर सक्दिया ता मैं हर एक बंदेदी एक्सपेक्टेशन थे खर य उत्राघी इस करके मैं डूसरे आते एक्सपेक्टेर नहीं राख दी क्योंकि उना दे उते साड़ा कोई अधिकार नी है या जोर नी है एह लिकिन साड़े थे है तो इस मंच तक पहुंच तक तो इस मशुन धोन ज़नल में तसया दży ज़ल क्शायक ड़ दाम है अइनिश्ई चय दिख मेरे ओप्रादर ही मिन्नु चुक्क्र लख जए हो जुट हैँ दे भेर ही और सी जो सदाकर तो मेरे फादर ही मेरे चड़ा अंदे सी उतार दे सी जदो मेरे ब्रदर में तो 5 साल चोटा है, जदो ओ 10th स्टेंडर्ड चे हो गया, क्योंकि जदो मैं 10th विच सी ओ 5 दे विच सी, ते ओ 10th विच अगया, तो उस दे विच अनी स्ट्वेंद आगई, तो मेनो उतार ते ओं तक हो मैरेड है, 15 साल होके उस दी मैरेज नू, पहला भी ओने मेरा काम बहुत किता, मेन्नू बहुत सपोर्ट होदी रहंदी सी, ओ भी मैनो चुक के एक कमरे तो दूसरे कमरे लेके चली जान दी सी, ते हून भी जदो भी ओ आंदी है, साड़े कार, ते मेरा सारा काम ओ ही कर दी है, ते emotionally साड़ा connection बहुत जादा strong है, असी एक दूसरे नाल अपनी सारी गल शेर कर दे हैं, ते मेन्नू कदी भी कोई कमी मैसूस नहीं होई, मेरी छोटी sister दे साथ कारन, उस दियां दो बेटियां है, ओ भी मेरा बहुत ख्या रख गया है, ओ जदो आंदी है, मेर नाल ही सों दियां है, ते मेरे नाल ही time सारा spend कर दियां, पूजा जी तुसी table tennis दे खिडा रही हो, प्लेयर भी रही हो, ये जेडा तोइडा positive attitude है, जिंदगी दे प्रती positive approach है, ये खेड़ना करके है, बिलकुल, खेड़ना बहुत एक positive role play कर दिया है, क्योंकि ना सेफ साड़ healthy body, plus साड़ा जो mind है, उसनो भी shape up करन दे विच, sports बहुत अच्छा role play कर दे, हुन मैं सोच दियां कदे कदे, के disabled person जो है, या ता, ओ education दे विच, अगे move on कर सकता है, या बहुत सार या games है, जे दे विच, disabled person जड़े है, बहुत shine होय हन, olympic तक गए हन, ते इस करके, कोई भी जो sports है, किसे भी रूप विच होय, ओ एक इनसान दी जिंदगी नू positive रखन दे विच, बहुत ही अच्छा role, healthy role play कर दा है, ता, मेरी life दे विच भी उस दा, एक positive role रहा है, हाजे तक, जी, पूजा जी, तानू बहुत सारे मान सन्मान भी मिले, है ना, होसला अफजा आई भी प्रेडना मिल दिये, एदे बारे भी जरूर गल गलाने, जी, मैं जो तेंथे विच सी, best girl of the school, 10 दे विच मैनो मिले, उस तो बाद, college studies दे विच मैनो, best girl of the college, अच्छा, हाजी, 1997 दे विच मिले, फिर DC, जो साडे district magistrate है, नवाशार दे, उना वलो मैनो, तीन वार सन मानित कि जा चुका है, हाजी, 1997 दे विच, 2009 दे विच, और 2020 दे विच, ते उस तो इलावा, Chief Election Commissioner, 2020 दे विच, January दे विच, National Voters Day थे, उना ने, disabled persons नू, वोट दे प्रती, मतलब उना नू, अवेर करन वास्ते, अपने राइट दे प्रती, अवेर करन वास्ते, मैननू, उना ने, स्पेशली ओनर किता सी, और उस तो इलावा, जो साधे मानयोग, Education Secretary है, कृषिन कुमाँ जी, उना वल्लो मैननू, काफी वार, appreciate किता जा चुका है, 100% result लई, English Booster Club, जो आजकल, established होया है, उन्जे विच, मेरे contribution लई, online teaching लई, content development लई, different, different fields दे, विच मेरे contribution दे लई, उना ने मननू, honor किता है, इस तो इलावा, होर सारियां, कुछ private संस्थावा है, उना वल्लों भी मननू, सर्मानित किता जा चुका है, जिना विचो मुंबई रोटरी क्लब है, वेस्ट कोस्ट मुंबई दा, और एक बैंगलॉर दी institution है, INSC, उना ने भी मननू, recently, best teacher award, 2021, honor किता है, बिल्कुर और इनने सारियां चीवमेंट्स है, तो अन्तब परिवार नू भी तवटते गर्व है, और सारी दुनिया नू अपने अपते गर्व है, कि तुसी आज इसमों काम दे पहुंचियों, अपनी मेनत, अपनी लगन दे करें, जिन्दगी दे वेच अपनी गल नू, पर आफशालित्ता अंग्रे नाल, दूसरे सामने रखना, यह भी बहुत बड्री काला है, और तौदे बिच परिव हुए है, मेरा इशारा है, लीडर्शिप क्वालिटी वाल, यह भी तौदे बिच है, यह लीडर्शिप क्वालिटी अपने विच के में लखिया है, यह ल हालादे विच शायद confidence हरे एक बंदे दा तुट जानदा है क्योंकि मैं चाल नहीं सक दी मैं हरे काम वास्ते दूसरे ते dependent हाँ जे मेरे विच confidence नहीं होएगा मेरे खुद ते खुद दा विश्वास नहीं होएगा अपने आप ते अपनी काबलियत नहीं होएगा मैं दूसरे नहीं कर सक दी मैं दूसरे नहीं कुछ समझा नहीं सक दी इस करके confidence होना ते परमात्मा ते विश्वास होना यह बहुत जरूरी है मेरे वास्ते मैं लगदा है कि एही मेरी जो जिंदिगी है उस दा निचोड फलसफ सब्सक्राइब करना कोई संदेश मिल रहे हैं पर फेर वी असी चान नहीं की तुसे दर्शकानूं जान दे जान दे कोई संदेश जरूर दो जी मैं एही कहना चाहांगी के विल पावर स्ट्रॉंग विल पावर होनी एक डिटर्मिनेशन होना द्रिड निश्चा होना क्यों जो डिटर्मिनेशन है और विल पावर हो बहुत जरूरी है कदे वी किसे भी परिस्थिती देविच निराश नहीं होना है अपने आपनू हमेशा ए सोच के चलना है कि परमात्मा ने मिननू बहुत सारियां ब्लेसिंग ना नवाजया है जरूरत है उना ब्लेसिंग नू लग जन्दा है ता असी अपने टैलेंट नू बहुत वधिया तरीके देनाल दूसरेयां दे अगे एज एग्जैंपल पेश कर सकते हां दूसरेयां नू मोटिवेट कर सकते हां प्लस सोसाइटी दा जो वेल बिंग है सोसाइटी एक हुमन ग्राउंड दे उत्ते तुसी काइंड हार्टेड होना दूसरेयां दे लई अच्छा सोचना अच्छा करन दी कोशिश करना एक सोशल वेलफियर दी फीलिंग होना जदो इंसान दे विच ए भी आ जान्दा है तथोड़ी अपनी जिंदगी भी सवर्दी है ते थोड़ी करके दूसरेयां दी भी जिंदग आस रखिए ताहीं असी अपनी और अपने देश दी अपने परिवार दी अपनी समाई दी तरक्की कर सकते और सुना पविक त्यार कर सकतेयां अच्छा जी तुसी साड़े स्टूडियो दे वे चाहिए और एननी कीमती जानकारी और सानु एनना मोटिवेट किता प्रेणा देती तुअ अधा बहुत बहुत शुक्रियात थांक ये सो मट शुक्रियात प्याल दाशकर तुअ अधा भी बहुत बहुत शुक्रियात